तो दोस्तों आज किस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से आप में ओटी पी जो नहीं भीजा जा रहा है उस प्राड़म को कैसे फिक्स कर सकते हैं तो यह जनरली ऐसा प्रॉब्म तभी आता है जब आप अपने अकाउंट को अच्छी तरह किसे लॉग इन नहीं किये हैं स्टेप बाइस्टेप अगर आप यह करना चाहते हैं तो आप मेरे वीडियो देख सकते हैं वहां से आप सेख सकते कि इस तरह से अच्छी तरह से पारज कर लिते हैं वीडियो को तो इस तरह से कुछ interface नजर आएगा आप ओपन होने के बाद तो यहां पर आपको सबसे पहले अपना mobile number इंटर कर लेना है तो mobile number इंटर कर लेना है तो चली मैं OTP पर click कर लेता हूँ और ये 29 seconds sorry 30 seconds का ये हमें time देगा और देखते हैं ये आया कि नहीं ये जो अभी message आया हुआ ये 14 minutes पहले का कोई दूसरा message है वो message नहीं है तो इसको मैं हटा लेता हूँ और जब message आयेगा तो OTP यहाँ पर fill up हो जाएगा खुद बखुद और आप देख सकते हैं आएगा ही नहीं क्योंकि similar condition मैं बहुत बार face कर चुका हूँ और सिर्फ मैं ही नहीं आप में से भी बहुत सारे लोग face करते होंगे बट आज किस वीडियम में आप गता हूँगा किस तरह से आप इसे fix कर सकते हैं देखे 30 सेंड खतम हो गया और अभी तक OTP नहीं आया है जैसे कि आप देख सकते हैं control panel मैंने कर दिखा दिखा दिया है नहीं आया है तो आपको क्या करना है टेंडिशना ह सकते हैं कर दो एक दखते हैं जनननने को हुआ सकते हैं इसे बाद अगर आप लगी लाधिन करोगे तो आप लाधिन करोगे पर अब कर दो चुटेरी करें कि यहां लॉग इन पर क्लिक कर लेता हूं और सेंट लॉग इन विद ओटीपी पर क्लिक कर लूँगा ठीक है कि दुरियों बहुत ज्यादा लंबा हो जाएगा मैं इसको कुछ दर के लिए पाउस कर लेता हूं दोस्तों हमारा यह आप देख सकते हैं हमारा हो चुका है और यह message भी अभी आया है आप देख सकते हैं को पसना आई होगी पसना है तो प्लीज वीडियो के लिए शेयर कीजिए और वीडियो के लिए चानल को सब्सक्राइब कर लें